हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Atul Yadav में। आपके पिछले वीडियो में आपका इतना ढेरों सारा प्यार, बहुत बहुत धन्यवाद। आज हम last fifty days strategy के बात करेंगे C G L twenty twenty three के लिए। दो तरीका के बच्चों के बात करेंगे, जिसमें एक पहला बच्चा जिसका प्री का स्कोर एक सौ पच्चीस से लेस है आ रहा है, और दूसरा बच्चा जिसका प्री में स्कोर एक सौ पच्चीस और तीस से प्लस में आ रहा है मॉक में। तो दोनों के बारे में बात करेंगे, किसको क्या करना चाहिए अगले पचास दिनों में तो वो इम्प्रूव करेगा। पहले पच्चीस डेज़ की स्ट्रेटजी के बारे में बात करेंगे, हम दोनों बच्चों का लेकर चलेंगे, किसको करना चाहिए क्या, किसको नहीं। पहले इंग्लिश की बात करेंगे हम लोग। इंग्लिश में आपको क्या करना है, नीतू मैम का बुक जो कि इंग्लिश का बाइबल माना जाता है, उसको वन टाइम रिवीजन करना है पहले पच्चीस डेज में। सबसे पहला काम आपको ये करना है। उसमें मेन मेन टॉपिक्स क्या है, सिंटैक्स, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पे ध्यान देना है, टेंस पे ध्यान देना है, नाउन, प्रोनाउन, प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन में भी फिक्स्ड प्रीपोजिशन को ध्यान देना है मोस्टली, एडजेक्टिव, एडवर्ब और नीतू मैम का पूरा एंटोनिम्स, सिनोनिम्स पूरा करना और आइडियम पूरा करना है आपको। ये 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 सभी बच्चों के लिए, दोनों टाइप के बच्चों के लिए। अगर आप जिस जिनका स्कोर एक सौ तीस प्लस आ रहा है, अगर उनका इंग्लिश ठीक है तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। दूसरा, अगर जिसका किसी पर्टिकुलर टॉपिक वीक है तो वो अगर वीडियो के माध्यम से फ्री देखना चाहते हैं तो एक तरुण ग्रोवर यूट्यूब चैनल है, उसको फॉलो कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा चैनल है, चैप्टर वाइज हर एक बेसिक वीडियो बनाया गया है, उसमें आप देख सकते हैं। और चैप्टर वाइज क्वेश्चन भी है, पूरा वीडियोस को देख के आप उस क्वेश्चन को भी कर सकते हैं, तो अच्छा आपका बेसिक बन जाएगा वहाँ से। थर्ड में आपको क्या करना है, कोई प्रैक्टिस के लिए S S C किरण पब्लिकेशन का प्रीवियस ईयर बुक प्रैक्टिस करना है आपको। वहाँ पे मोस्टली क्या क्या करना है, पहले आपको सेंटेंस इंप्रूवमेंट पे ध्यान देना है, एरर वाले क्वेश्चंस पे, एंटोनिम्स, सिनोनिम्स दोनों ये लेटेस्ट मतलब पीछे से करना है आपको, दो हज़ार बीस, दो हज़ार उन्नीस इन सब वाले ईयर, दो हज़ार इक्कीस ये ईयर का पहले करना है। और कॉम्प्रहेंसर जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हो चुका है आजकल और मेंस में भी बहुत आ रहा है, इसको करना है। इसमें आपको क्या करना है, डेली दस jumble word P Q R S वाले सॉल्व करने हैं, दो क्लोज टेस्ट करने हैं, और अगर टाइम है तो अगर प्री में तो नहीं आता पर मेंस के लिए काम हो सकता है, कॉम्प्रहेंशन एक जरूर लगे, पैसेज I mean passage एक सॉल्व करना है आपको, ये मस्ट करें। दस पी क्यू आर एस दो लगाएं, दो क्लोज टेस्ट सॉल्व करें, एक कॉम्प्रहेंशन पैसेज वाला क्वेश्चन को। इसके बाद आपको करना है टेक्स्ट बुक से सेक्शनल मॉक लगाना है, पच्चीस क्वेश्चंस का प्रीवियस ईयर का टेक्स्ट बुक से सेक्शनल मॉक लगाना है आपको रोज।
उसके बाद आप रीजनिंग की बात करते हैं। रीजनिंग में आपको कुछ नहीं करना है, बस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करना है। सबसे ज़्यादा हेल्पफुल यही होने वाला है। टेक्स्ट बुक का प्रीवियस टेक्स्ट बुक में प्रीवियस ईयर के बहुत सारे क्वेश्चन है, उसको पच्चीस क्वेश्चन का सेट लगाए ssc का। और R R B N T P C में जो क्वेश्चंस आए हैं उसको भी सॉल्व कर सकते हैं, मोस्टली सीटिंग अरेंजमेंट के लिए, क्योंकि आजकल जो ssc का पैटर्न है वो थोड़ा बैंकिंग तरफ जा रहा है, तो सीटिंग अरेंजमेंट में हेल्पफुल हो सकता है। उसके बाद statement, assumptions, cube series etcetera जो भी टॉपिक्स हैं जो न्यू है और जो आपको डिफिकल्ट लगते हैं उसको टेक्स्ट बुक से आप टॉपिक वाइज कवर कर सकते हैं। मैथ्स की बात करें तो मैथ्स में सबसे पहले आपको ये देखना है कि अगर आपका पूरा सिलेबस ख़त्म हो चुका है तो आपको उसको एक बार रिवाइज़ करना है। अपने नोट्स को, कंसेप्ट को रिवाइज़ करिए एक बार पूरा। अगर किसी का कोई पूरा कंप्लीट नहीं हुआ तो जो वीक चैप्टर्स है, जो मॉक में लगते हैं जिसमें क्वेश्चन नहीं बन रहा है, तो उसको आप टाइम दे सकते हैं ये पच्चीस दिनों में। एस आई सी आई पे जैसे एग्जांपल की बात करें, time distance speed discount geometry, जो भी आपका वीक चैप्टर उसको कर सकते हैं। अगर इसको कवर करना आप गए हैं तो आप यूट्यूब चैनल फॉलो कर सकते हैं। कोई भी पर्टिकुलर टॉपिक का लिख के, अभिनय मैथ्स सर ने अभिनय सर ने बहुत सारे टॉपिक पढ़ाए हुए हैं, शुभम सर ने पढ़ाए हुए हैं और गगन सर ने भी बहुत सारे टॉपिक पढ़ाए हैं। तो तीनों में से किसी का भी फॉलो करके आप कवर कर सकते हैं। और मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ आपको मिक्स्ड प्रैक्टिस करना है, पच्चीस क्वेश्चन का सेट प्रीवियस ईयर, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है। अब इसका चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं बाद में के लिए, देखने के लिए। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं जीके की। जीके में आपको क्या करना है, जीके में लूसेंट्स मोस्ट इम्पोर्टेंट है। आपको टायर वन एग्ज़ाम से पहले दो बार एटलीस्ट इसको रिवाइज़ करना पड़ेगा। इसमें क्या क्या आप कर सकते हैं, पॉलिटी पूरा करना होगा आपको, हिस्ट्री करना होगा और मिसलेनियस करना होगा। इससे मोस्ट ज़्यादातर इसी से क्वेश्चंस आते हैं। पॉलिटी में इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की बात करें तो आर्टिकल्स है, सारे आर्टिकल्स आपको रिवाइज करने हैं, खासकर फंडामेंटल राइट्स हो गए, प्रेसिडेंट वाले हो गए और जो भी जितना ही मोस्टली इमरजेंसी वाले हो गए, ये सब आपको करना पड़ेगा। फॉरेन सोर्सेज को देख लीजिएगा, कौन सा कहाँ से लिया गया है, प्रियम्बल में, कॉन्स्टिट्यूशन में कहाँ से लिया गया है, यू एस ए से क्या लिया गया है, यू के से क्या, फॉरेन सोर्सेज, ये हमेशा एक क्वेश्चन पूछा ही जाता है। शेड्यूल्स देखना है आपको, प्रेसिडेंट से रिलेटेड आर्टिकल्स और उसके पावर्स को जरूर देखना है, ये पूछा जाता है। और इम्पोर्टेंट अमेंडमेंट्स पे ध्यान देना है। ये उन बच्चों के लिए जिनके पास टाइम नहीं है, जिन्होंने किसी ने कुछ नहीं पढ़ा है। बाकी जिसने जिनका नंबर वन थर्टी प्लस आ रहा है वो पूरा रिवाइज कर सकते हैं। और हिस्ट्री में आपको क्या करना है, मॉडर्न पूरा करना ही करना है और मेडिवल की बात करें तो मौर्यन, गुप्ता, मुगल और दिल्ली सल्तनत, इन पे ध्यान दे सकते हैं अगर टाइम नहीं है आपके पास तो। इंडस वैली सिविलाइजेशन हो गया एंशिएंट के लिए इम्पोर्टेंट है। ज्योग्राफी आपको लूसेंट से मिल जाएगा, लेकिन उसके अलावा क्या करना है आपको नेशनल पार्क्स जो रिसेंट न्यूज़ में है उसको ध्यान देना है, रिवर्स पे ध्यान देना है, ओरिजिनेट कहाँ हो रहे हैं, कहाँ ख़त्म हो रहे हैं, ट्रिब्यूटरीज क्या है इसकी, रामसर साइट्स जो आजकल न्यूज़ में उस पर ध्यान देना है, और हिल्स वाले क्वेश्चंस, प्लेट्यूज, ये सब क्वेश्चन भी आजकल ssc बहुत पूछ रहा है, तो इस पर ध्यान दे सकते हैं आप। करंट अफेयर्स की बात करें जो बहुत बच्चों का डाउट रहता है कहाँ से करें कैसे करें, तो मंथली करना चाहते हैं आप तो G K today YouTube channel है, इसको फॉलो कर सकते हैं। इसमें ही बात करें तो मंथली आपको कहाँ से करना चाहिए, तो फेब से लेकर मई तक करें जो मोस्ट इम्पोर्टेंट रहेगा, फरवरी से लेकर मई तक का। और लास्ट में अगर कुछ नहीं तो स्पीडी लास्ट में ले सकते हैं एक महीना पहले, जिससे आपका मोस्टली कवर हो जाता है। स्पीडी बुक आती है करंट अफेयर्स की। कंप्यूटर की बात करें, कंप्यूटर तो वैसे मेंस में आता है, लेकिन अगर आपके पास टाइम बच रहा है तो आप at least one and I mean half an hour रोज़ दें इसको। नोट्स ज़रूर बनाएं, बहुत काम आने वाला है मेंस में, क्योंकि इस बार देखा हमने कि कैसे बच्चों ने कंप्यूटर को हल्के में लिया, जिसके चलते तीन सौ प्लस वाले बच्चों का भी किसी में सिलेक्शन नहीं हुआ है। तो कंप्यूटर भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है इसका। सोर्स की बात करें तो आरबी सर के आरबी यूट्यूब चैनल की बात से यूट्यूब चैनल में कंप्यूटर करके प्लेलिस्ट है, उसको फॉलो कर सकते हैं, बहुत अच्छा प्लेलिस्ट है। और आरबी सर का पीडीएफ है, उसको भी ले सकते हैं, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और टेक्स्ट बुक से आप टॉपिक वाइज प्रैक्टिस कर सकते हैं, जैसे इंटरनेट हुआ, टाइप्स ऑफ नेटवर्क हुआ, तो इसको कर सकते हैं। यह हो गया हमारे चारों सब्जेक्ट की बात करें। अब बात करते हैं मॉक के बारे में। मॉक में आपको ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है करना, वीकली आप ओली बोर्ड का मॉक ज़रूर दें। इसमें लगभग नाइन्टी थाउजेंड प्लस स्टूडेंट्स हमेशा रहते हैं। इसमें आपको आपका रैंक पता चलेगा, आपका परफॉर्मेंस पता चलेगा। और इसके इसमें नोट्स आपको ज़रूर बनाना है, इससे जो भी हो। इसके अलावा आपको क्या करना है, दो टेक्स्ट बुक मॉक देना है, जिसमें से एक प्रीवियस ईयर होगा, एक फुल टेस्ट होगा। ये एक वीक का बताया मैंने, इसको आप सैटरडे संडे दे सकते हैं, बाकी जो छः दिन में ये दो मॉक लगाना है आपको। फुल एनालिसिस होना चाहिए, नोट्स बनाए, जीके का न्यू वर्ड आ रहा है उसको लिखें, और उस और मैथ्स के और रीजनिंग के लिए अलग कॉपी कर सकते हैं, जीके इंग्लिश के लिए एक अलग कॉपी बना सकते हैं। प्रॉपर नोट्स करना है एनालिसिस करने के बाद। और जो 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 बच्चे एक सौ पैंतीस प्लस कर रहे हैं या एक सौ चालीस ला रहे हैं, वो एक मेंस का मॉक दे सकते हैं। अगर उनको लगता है प्री आराम से हो जाए, कोई दिक्कत है, वन तो एक मेंस का मॉक लगा सकते हैं वो। उसका भी नोट्स आपको प्रॉपर तरीके से बनाना है।
अब last twenty to twenty five days की बात करने वाले हैं हम लोग। इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको पहले सबसे पहले चीज़ करना है डेली अगर हो सके तो, या अल्टरनेट डे पे मॉक जरूर दें। इसका भी आपको एनालिसिस करना है, इसमें नोट्स बनाना है अगर पॉसिबल है तो। ज़रूरी नहीं है नोट्स बनाना, अगर पॉसिबल टाइम हो रहा है आपके पास तो बना सकते हैं। इसको करंट अफेयर्स डेली रिवाइज करना है, जो आप अगर मंथली किए होंगे तो उसका आप डेली रिवाइज करिए, आधा घंटा रोज जरूर दें इसको, या स्पीड लेके इसको पढ़ सकते हैं आप last twenty days twenty five days में। कंप्यूटर को रिवाइज करना जो आपने नोट्स बनाया है, पॉसिबल इसलिए लिखा गया है क्योंकि अगर आपके पास टायर वन में आना नहीं है तो अगर टाइम बचता है तो इसको रिवाइज ज़रूर करें। सेक्शनल मॉक की बात करें, सेक्शनल मॉक में सेक्शनल मॉक ये मोस्ट इम्पोर्टेंट होने वाला है। सेक्शनल मॉक बहुत ही बड़ा रोल पैदा करेगा आप लोग के लिए। दो मैथ्स का सेक्शनल मॉक जरूर दे, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस वाला सब है, दो रीजनिंग का, दो इंग्लिश और दो जी के। ये पर डे का बात हो रहा है, पर डे ही आपको देना ही देना है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही देना है और कुछ नहीं। जरूर लगाएं सेक्शनल मॉक्स, दो मैथ्स, दो रीजनिंग, दो इंग्लिश, दो जी के पर डे देना आपको। इसको आप स्किप कर सकते हैं अगर अभी, क्योंकि ये मेंस में आने वाला, लेकिन नोट्स रहेगा तो मेंस के लिए पढ़ सकते हो, तो प्री तक के लिए इसको स्किप कर सकते हैं आप। तो बस इतना ही वीडियो में बने रहने के लिए। होप करता हूँ कि आपको कंटेंट पसंद आया होगा, या अगर इसको आप फॉलो करते हैं तो ज़रूर आपको इम्प्रूवमेंट होगा। बस वीडियो में बने रहिए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर कंटेंट पसंद आया तो। धन्यवाद।